Hey guys, welcome to my channel, Factual Studies. Guys, इस वीडियो में हम Indian Art and Culture की बारे में बात करेंगे. इस वीडियो में Fair and Festivals की बात करेंगे. आगे की next वीडियो में, Dances के बारे में और Folk Dances के बारे में बात करेंगे. Guys, Jammu Kashmir के 4th Class Special Recruitment के लिए यहाँ पर कोर्स चल रहा है इस चैनल पर. आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो की PDF आपको Factual Studies के टेलिग्राम गुरूप में मिल जाएगी. तो वीडियो को शुरू करते हैं. First है, Ongal Festival. यह Festival इंडिया के Southern Part में मनाया जाता है. जैसे Tamil Nadu, Union Taitry Puduchery और Shri Lanka में भी यह Festival मनाया जाता है. चार दिन के लिए यह Festival मनाया जाता है. यह एक Harvest Festival है. और January की 13 से 16 के बीच में यह Festival तमिल नाडू और इंडिया के सोधन पार्ड में मनाया जाता है. Ongal Festival इसका नाम है. Next Festival है, Pushkar Festival. यह एक टाइप का Camel और Livestock Fair है. Means Pashumela. राज्यस्तान की अजमेर डिस्टिक के Pushkar गाउं में यह मनाया जाता है. 1900 में सबसे ज़्यादा Tourist Pilgrims इस Fair में आये थे. लगवग 3 लाख और बहुत ही बड़ा मिला यह होता है राज्यस्तान के अजमेर में. लगवग 5 दिन तक यह Fair चलता है. इसका नाम है Pushkar Fair. Next, रोंगली बीहू, बोहांग बीहू. रोंगली बीहू को बोहांग बीहू भी कहते हैं. यह असाम में मनाया जाता है 13 April को हर साल. यह भी एक Agriculture के Related Harvest Festival है. इस Festival में बीहू गीद गाए जाते हैं, संगीद गाए जाते हैं, Folk Dance किये जाते हैं, असाम के Traditional Dance और Folk Dance, Singing के Tradition है वहाँ पे बीहू गीद गाए जाते हैं, इसका नाम है बोहांग बीहू. Next, सरहूल Festival यह जारखंड में मनाया जाता है, सरहूल Festival साल ट्री के Flowers आने पर मनाया जाता है, और साल ट्री की Worship की जाती है इस Festival में, यह ट्राइवल Festival है जारखंड का, इस Festival में भी Folk Dance किया जाता है, Traditional Songs गाए जाते हैं जारखंड के, इसके बाद है अरत्यात्रा, यह एक बहुत ही popular अरत्यात्रा निकाली जाती है उडिसा के पूरी से, और यह World Famous जात्रा है जो निकाली जाती है, वर्ल्ड से भी लोग इस यात्रा को देखने के लिए आते हैं, Lord जगर्नाथ के ओनर में यह यात्रा निकाली जाती है हर साल उडिसा के पूरी से, इसके बाद है सागा दवा, बुद्धिजम लोग इस Festival को मनाते हैं, लौड बुद्धा के मैमरी में इस Festival मनाय जाता है, सिक्किम का यह Famous Festival है, ऐसे यह May के End में और June के स्टार्टिंग में पड़ता है, और बुद्धिस्ट के Lunar कलेंडर के हिसाब से, यह 4th मन्त के Full Moon Day पे मनाय जाता है, इसी के साथ सिक्किम का एक और Festival है, तिबितियन इयर के कैलेंडर के स्टार्टिंग में यह फेस्टिवल मनाय जाता है, लोजार फेस्टिवल, यह एक बहुत ही important फेस्टिवल है, ओनम, यह भी इंडिया के Southern Park में मनाय जाता है, mostly यह केरल में मनाय जाता है, ancient time के एक legendary king, King Mahabali के आने के खुशी में यह celebrate किया जाता था, लगबग 10 दिन तक यह मनाय जाता है, August और September के महिने में इस फेस्टिवल को मनाय जाता है, इस फेस्टिवल में में फोक डांस किये जाते हैं, Snake Board Race की जाती है, इसी फेस्टिवल में नहरू ट्रॉफी Board Race औरगनाई की जाती है, केरल का यह बहुत ही फेमस फेस्टिवल है ओनम, इसके बाद महाराश्टरा का यह बहुत ही फेमस फेस्टिवल गनेश चत्रुदी, हिंदू कैलेंडर के बद्रापदा महीने में यह फेस्टिवल मनाया जाता है, पूरे महाराश्टरा में और दस दिन तक यह फेस्टिवल चलता है, सब लोग बहुत ही दूमदाम से यह फेस्टिवल मनाते हैं, और गनेश बगवान की मूर्ती को अपने गर पे सजा के वहाँ पे पूजा करते हैं, गनेश चत्रुदी, महाराश्टरा का एक फेमस फेस्टिवल है, फूलाचीन फेस्टिवल, यह हिमाचल परदेश का एक फेमस फेस्टिवल है, यह भी बद्रापडा के मौनसुन महीने में मनाया जाता है, हिमाचल परदेश का एक फेमस फेस्टिवल है, हर साल मनाया जाता है, और इस फेर को अनिमल सेक्रिफाइज के साथ ओपन किया जाता है, means fair को start करने के time animal sacrifice किया जाता है फिर ये fair start होता है ये हिमाचलक इसके बाद बात करते हैं अंदरपर्देश में मनाय जाने वाले festival की ब्रह्मोथसव celebrate किया जाता है तिरुपति के बैंक टेशवरा टेंपल में celebrate किया जाता है September और October में इस festival को celebrate किया जाता है लगबग 9 दिन तक ये festival चलता है अंदरपर्देश में इसी के साथ अंदरपर्देश में और festival मनाय जाते हैं बिश्मा, एकदशी, डेकन festival, संकरांती, त्यागराज festival ये अंदरपर्देश के important festivals हैं इसके बाद हिमाचल परदेश के festival की बात करते हैं गोची festival यहाँ पर important festival है और महा शिवरात्री इस festival को भी हिमाचल परदेश में दुमदाम से मनाय जाता है पहले गोची festival की बात करते हैं ये festival male child होने की खुशी में मनाय जाता है और इस festival में माननेता है छे साल से पहले लड़के की शादी फिक्स कर दी जाती है इस festival के according इमाचर परदेश में ये festival मनाया जाता है इसके बाद महाशिवरात्री की बात करते हैं ये एक हफता चलने वाला festival है शोबा यात्रा निकाली जाती है इस festival में बूतनात मंदिर के पास और ये festival हर साल मनाया जाता है इमाचर परदेश में अब बात करते हैं अब बात करते हैं नागा लैंड के festivals की हार्नविल festival ये एक बहुत ही important tribal festival है नागा लैंड का और ये नागा लैंड के culture को represent करता है नौर्थ इस्ट का बहुत ही famous festival है ये एक दिसंबर से दस दिसंबर तक हर साल ये नागा लैंड के culture को promote करने और बचाय रखने के लिए नागा लैंड में मनाया जाता है इसी के साथ नागा लैंड में एक और festival है सिक्रेनेई ये भी एक tribal festival है नागा लैंड का इस festival में भी नागलेंड का कल्चर शो किया जाता है ट्राइवल्स के द्वारा और इस festival में भी ट्राइवल्स लोग वहाँ के folk dance और songs festival को celebrate करते हैं सिक्रेई, सिक्रेनेई इस festival का नाम है अब बात करते हैं पंजाब में मनाय जाने वाले festivals की, यहाँ पे दो festivals, बहुत ही important festivals हैं, एक लोरी एक विसाखी, लोरी की बात करते हैं, यह मकर सकरांदी के एक दिन पहले festival मनाया जाता है, हर साल 13 January को यह festival celebrate किया जाता है, और Sun Guard को यह festival dedicate किया जाता है इस तरह से आग जलाकर लोग आग की पूजा करते हैं, हर साल 13 January को यह festival celebrate किया जाता है, और बिसाखी celebrate किया जाता है, हर साल पंजाब में, यह festival रभी कराब की हॉरवेस्टिंग के टाइम पे celebrate किया जाता है हर साल वीड की हॉरवेस्टिंग के टाइम पे, यह festival इस festival में में लोग गिदा, बंगरा, फॉब्डांस करके इस festival को celebrate करते हैं एपल के मन्थ में इस festival को celebrate किया जाता है अब बाद करते हैं गुजरात में मना जाने वाल festivals की जनमाश्वी वहाँ पे दूमदाम से मना जाती है जनमाश्मी लॉड शिरी क्रिशन के बिर्थ एन्वेसरी पे मना जाती है हर साल ये गुजरात में मना जाती है इसके बाद नवरातराज नो दिन तक दैटीज की पूजा की जाती है माता की पूजा की जाती है फास्ट रखे जाते हैं और ये गुजरात का famous festival है वैसे तो not all over India में ये दोनों festival बहुत ही famous है गुजरात में इनको दूमदाम से मनाय जाता है इसके बाद बात करते हैं राजिस्तान में मनाय जाले वाले festival की गंगोर festival वहां का एक important festival है होली की बाद इस festival को लगबग 18 दिन तक मनाय जाता है पारवती को honor के लिए इस festival को मनाय जाता है वीमेंज इस festival में folk dance करती हैं राजिस्तानी हर साल 18 दिन के लिए इस festival को मनाय जाता है इसके बाद तरुपूरा festivals खर्ची पुजा ये तरिपूरा का important festival है 14 gods की worship के लिए festival हर जुलाई और अगस्त में celebrate किया जाता है इस festival में भी cattle sacrifice किया जाता है वर्शिम को खतम करने के लिए तरिपूरा का ये खर्ची पुजा important festival है इसके बाद गोव में मनाय जाने वाले festivals कार्निवल, शिंग्मो मेला, सनबर्न festival ये यहां के important festivals है कार्निवल की बात करें तीन दिन तक ये non-stop celebrate किया जाता है इस festival में भी music, songs और dance continuously लोग करते हैं enjoyment करते हैं इस festival में इसके बाद बात करें शिंग्मो festival ये एक होली की तरह ही festival मनाय जाता है गोव में इसके बाद बात करते हैं sunburn festival ये festival यूथ में जादा popular है क्योंकि इस festival में भी dj's लगाय जाते हैं और non-stop continuously dance किया जाता है लोग celebrate करते हैं वर्ल्ड में famous है ये festival sunburn festival और ये carnival festival उत्तरपरदेश में मनाय जाने वहले festivals first है नवरात्रीज उसके बाद राम नौमनी नवरात्रीज नो दिल तक fast रखते जाते हैं और दुर्गापा माता की worship की जाती है इस festival में लोग fast रखते हैं नवरात्राज में अल ओवर इंडिया इस festival को मनाय जाता है इसके बाद राम नौमनी की बात करें ये God Ram की worth anniversary पर इस राम नौमनी को celebrate किया जाता है इस festival में girls और females की worship की जाती है society में इसी के साथ उत्तरपरदेश में मनाय जाने विले festival ब्रहमोथसव, कांसका मेला स्रवन festival, रामलीला गंगा महोथसव ये उत्तरपरदेश के important festivals हैं गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज चैनल को YouTube पे subscribe कर दीजिए और वीडियो को like कर दीजिए इसके बाद बात करते हैं popular harvest festival of India इंडिया में harvest festivals जो मनाय जाते हैं North, West, South, East सभी parts में मनाय जाने वले festival फ़र्स बात करते हैं North India की मकर सकरांदी January में मनाय जाती है ये Pan India Festival मनाय जाता है mainly इसे North में मनाय जाता है इंडिया के बेसाखी की बात करें April में मनाय जाती है Punjab और हर्याना में ये mostly मनाय जाती है जम्मकश्मीर पे भी मनाय जाती है North India में और इसके बाद लदाक harvest festival करें mainly ये लदाक में मनाय जाता है September के महीने में लदाक, जज़कार, कारगिल इन जगाओं पे ये festival मनाय जाता है लोडी की बात करें ये January में मनाय जाती है 13 January को हर साल मनाय जाती है Punjab में ये famous festival है बसंत पंचमी ये भी January में मनाय जाती है ये Goddess सरस्वती के birth पर ये celebration की जाती है और पूरे North India में इस festival को मनाय जाता है North East festivals की बात करें बोगाली भी हूँ January में असाम में मनाय जाता है वंगाला फेस्टिवल November में मनाय जाता है ये मेगाले और असाम का famous festival है काप ओंगलाम फेस्टिवल ये November में मनाय जाता है और मेगाले का ये famous festival है East और West India की बात करें यहाँ पर मनाय जाने विले festival First है नोकाही फेस्टिवल ये Odisha का famous festival है August के मन्त में August के मन्त में मनाय जाता है गुडी पढ़वा फेस्टिवल March के मन्त में नवाना फेस्टिवल November और December में West Bengal में मनाय जाता है फिर से रिमाइंड करें नोकाही फेस्टिवल ओडीशा का फेस्टिवल गुडी पढ़वा फेस्टिवल महाराश्टिवल नवाना फेस्टिवल West Bengal फेस्टिवल South Indian festivals की बात करें ओननम पोंगल, उगाडी, विशू ये सारे important festivals है ओनम, केरल का important festival है August में मनाया जाता है पोंगल, तमिलनाडू का important festival है और सौधन पार्ड में ये दोनो festivals मनाया जाते हैं इंडिया के पोंगल, जैनुरी में मनाया जाता है उगाडी, अंदरबरदेश और करनाटक में मनाया जाता है विशू festival, केरल, करनाटक में मनाया जाता है और अप्टैल के मन्त में मनाया जाता है अब बात करते हैं न्यू येर festivals की उगाडी festival, अंदरबरदेश और करनाटक में सेलिबरेट किया जाता है ये New Year Festival है गुड़ी पडवा महाराष्टर में संबत्सवोर पदवो फेस्टिवल गोवा में celebrate किया जाता है नावा बर्षा फेस्टिवल वेस्ट बंगाल में पुथ होंडो फेस्टिवल तमिलनाडू में विशू फेस्टिवल केरल में ये सब New Year festivals हैं celebrate किये जाते हैं जो इस चैनल पर नहीं है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेर कर दीजिए नेक्स वीडियो में हम folk dances की बात करेंगे जो हर state में celebrate किये जाते हैं इस वीडियो की PDF आपको टैलिग्राम ग्रूप में मिल जाएगी अब वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं तो टैलिग्राम ग्रूप को भी फॉलो कर सकते हैं So guys, thanks for watching the video Have a nice day